दफ़ा 370 जम्मू और कश्मीर के पैंतालीस हज़ार लोगों की मौत का जिम्मेदार है। ये बयान है वज़ीर दाखिला अमित शाह का। दूसरी जानिब जम्मू और कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला का कहना है कि दफ़ा 370 की मनसूखी की वजह से जम्मू और कश्मीर दिल्ली से दूर हो चुका है। अभी तक दफ़ा 370 के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कोई फैसला नहीं सुनाया, लेकिन सियासी लीडरान लगातार 370 के मामले को लेकर बयानबाजी कर रहे हैं और अपनी सियासी रोटियां सेक रहे हैं। गुज़िश्ता कल जब पार्लियामेंट में दो बिल पेश किए गए तो इस दौरान वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि ये मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बयान दे रहा हूँ कि जम्मू और कश्मीर में अगर पैंतालीस हज़ार लोगों की मौत हुई तो ये 370 की वजह से हुई। 370 ही जम्मू और कश्मीर के पैंतालीस हज़ार लोगों की मौत का जिम्मेदार है। और उन्होंने कहा कि बीजेपी ही एक ऐसी सरकार है जिसने जम्मू और कश्मीर से हमेशा हमेशा के लिए 370 का खात्मा कर दिया। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरह से गुज़िश्ता कल पार्लियामेंट में जम्मू और कश्मीर के हवाले से दो बिल पेश किए गए, इन दो बिल्स की अगर बात करें तो पहला बिल जो था वो Jammu and Kashmir reservation amendment bill 2023 था और दूसरा bill Jammu and Kashmir reorganisation bill 2023 था, जो गुज़िश्ता कल पार्लियामेंट में पेश किए गए। और उसके बाद वज़ीर दाखिला अमित शाह का ये बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि हर कोई ये जानता है कि Article 370 जो है ये एक टेम्परेरी प्रोविजन था और इससे हमने हमेशा हमेशा के लिए हटा दिया। उन्होंने कहा कि 5 अगस्त 2019 को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली सरकार ने हमेशा हमेशा के लिए दफ़ा 370 का खात्मा किया। इससे पहले कोई भी सरकार ऐसा नहीं कर पाई। तो इस दौरान बीजेपी के जो बाकी लीडरान थे उन्होंने टेबल बजाना शुरू कर दिया, यानी उन्होंने वज़ीर दाखिला अमित शाह की इस बयान की काफ़ी ज़्यादा सराहना की। वहीं जो अपोजिशन लीडर्स थे उन्होंने ये कहा कि आपने दफ़ा तीन सौ दफ़ा 370 को हटाकर वादा खिलाफी की है। इस पर वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि कोई वादा खिलाफी नहीं, जो बाकी सरकारें पिछले 70 साल में नहीं कर पाई वो हमने कर दिखाया। और उन्होंने ये भी कहा कि 370 के खात्मे के बाद जम्मू और कश्मीर अब तरक्की की राह पर गामजन है। जम्मू और कश्मीर में अब अस्करियत पसंदी ख़त्म हो चुकी है, जम्मू और कश्मीर में हड़तालें ख़त्म हो चुकी हैं, जम्मू और कश्मीर में पत्थरबाजी ख़त्म हो चुकी है। और हम यही चाहते हैं कि जम्मू और कश्मीर में जो अलाहिदगी पसंद लोग थे और जो अस्करियत पसंद लोग थे उनका ख़ात्मा हो। और उनने ये भी कहा कि फिर से लगातार तीसरी बार नरेंद्र मोदी ही देश के वज़ीर आज़म बनेंगे। और हमें ये पूरा यकीन है कि जिस तरह से बीजेपी लगातार काम कर रही है, लोगों की फलाह व बहबूदी का काम कर रही है, लोग बीजेपी के हक में हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि दफ़ा 370 की मनसूखी के बाद जम्मू कश्मीर के हालात बेहतर हुए? क्या आपको लगता है कि यहाँ पर बेरोजगारी ख़त्म हुई? क्या आपको लगता है कि यहाँ पर अस्करियत पसंदी ख़त्म हुई? 370 के मामले पर बात करना ही फ़िलहाल गलत है, क्योंकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट के पास है और सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या कुछ फैसला सुनाएगी, उसके बाद ही ये तय करना होगा कि ये फैसला जम्मू कश्मीर के लोगों के हक में आता है या फिर मरकजी सरकार के हक में आता है। क्योंकि 16 दिन की तवील बहस के बाद दफ़ा 370 के मामले को लेकर फैसला महफूज कर लिया गया था, लेकिन सियासी लीडरान लगातार सियासी रोटियां सेक रहे हैं, अलग अलग बयानबाजियां जो हैं वो सामने आ रही हैं। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने यह भी कहा कि लाल चौक में पहले तिरंगा लहराना मुश्किल होता था, लेकिन आज लाल चौक में भी तिरंगा लहरा रहा है। और देखना ये ज़रूर होगा कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला दफ़ा 370 के मामले को लेकर आएगा, वो फैसला किसके हक में होगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर की वो तमाम तर सियासी पार्टियां जिनने दफ़ा 370 की मनसूखी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में चैलेंज किया था, वो पुरउम्मीद हैं कि फैसला हमारे हक में आएगा, क्योंकि 5 अगस्त 2019 को जो फैसला लिया गया था वो गैर कानूनी था, गैर आइनी था। बहरहाल आप लोग भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा।